लो गाइज वेलकम टो माई यूटूब चैनल नेचुरल गों मैं आपको मित्र चिकू आज मैं एक नय वीडियो लोकिक पस्तित हूं मैंने लगभग दो महिना पहले गन्ना कूपर एक के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था तो स्क्रीन पर देख सकते हैं पहले गन्ना कैसा था और अब देखी और कैसा हो चुका एका यहां पे और यह गन्ना मेरा दोस्त का भी एए मेरा दोस्त का खेत में है जिसका नाम लोहा है जो कि हार एक वीडियो में आपको दिखता होगा तो कौन सा है लोहा तुम्हारा खेत सब है पुरा अब गन्ना को सही से दिखाओ ये वाला गन्ना को दिखाओ कैसे क्या होता है देखाई लोहा कुमार यहाँ पर दिखा रहा है ये देख सकते हैं आप बताता हूँ मैं इसको ये होता है नीचे जड़ी जड़ी तो आप जानते होगा सोर और इये उपर होता है जड़ी वाला बहुत थ terrorism का होता है ये नीचे से लिकलता है और ये उपर वाला पोकी बोलते हैं पोकी मतलब इसमें मिठ नहीं लगता जएदा पोर्सा का होगा एक पोर्सा मतलब 12-13 ग का होगा ये तो देख सकते हैं यहां मैं बीच में हूँ एक बीच खेट में हूँ जिसमें मूंग रपा हुआ था और मूंग तो गलचुका है इसमें दिखाएगा नहीं और देख सकते हैं यहां पर यह गन्ना का खेती है और गंञा का खेती लगभक साल भर में पूरा होता है का लूहा जानते होंगे वही मिठ्ठा बनता है चक्की जिसको बोलते हैं उसे तो देख सकते हैं लोहा कुमार एक महाँ पर कितारी साहे तोड़ेगा तो थोड़ो लुहक मार तोड़ने का मन है तो और देख सकते हैं यहाँ पे कुछ अभी बादल किया हुआ था पानी होने का डर है लेकिन पानी तो होना नहीं चाहिए क्योंकि अभी बरसात तो है नहीं अभी सावन चल रहा है सावन में होता है पानी लेकिन ज्यादा पान नह हो तो हमारा चनल को सब्सक्राइब करके बेल मोनों नोट्फिकेशन और कर दें ताकि हमारा हर एक वीडियो मिले यह देखे गाई यहां पर लोहकुमार एक केतारी तोड़ चुका है और यह केतारी सही से दिखाओ लोहकुमार यह देखें इसे बोलते हैं उपर वाला हिस्सा के दमीटावने Сबस्का सकते हैं कि ये लगभग ये लोहाग लोहाग इतना वह इतना वोड़ा मतलब इतना यिद ना फॉर इतना वरतूरा इतना वड़ा कैतारी को बोलते हैं कर चार नाम बता सकता हूं सॱगर केन के तारी एक और घृत तो अगर हम तो इंग्लिज हिंदी और संस्क्रीट हैं बता जी अगर आपको उर्दु में आता है इसका नाम तो कमेंट जरूर करें और आगे हमारे साथ वीडियो में बने रहें मैं थोड़ा दूर से एक गन्ना का खेती दिखाता हूं तो हमारे साथ वीडियो में बने रहें चीवेगा तो चीवों चीवना का मतलब होता है उसका रसपीना आप सहरवाल के मैंने मुझे सुना है कि इसे खाते हैं लोग बोलते हैं कि खाना लेकिन इसे खाना नहीं होता इसे चीवना बोलते हैं चीवना मतलब उसको चूसना है समा और देख सकते हैं पर कितना बड़ा बड़ा केतारी हो चुका है दो महीना पहले आपने देखा था कि कितना छोटा है और और मैं स्क्रीन पर दिखा देता हूं कि पहले कितना छोटा था कितना चोटा तो देख सकते हैं पहले कितना छोटा था अगर वो वीडियो नहीं देखे तो link in description लिंक में description में देदूंगा और देख सकते हैं यहाँ लगब आपको यहाँ पे इधर वे कितारी का मतलब गन्ना का खेती नहीं दिख रहा हुगा का है लिक लेकिन दो साल यह पांध यूश्य साल पहले इधर पुरत खैति होता था गण्ना का तो थोरा बन हो हो चुका है लेकिन अग्ला साल से दो साल के अंदर फूरत कहशvideo का को छेति ही दिखगा तो तो सल के बाद में दिखाऊंगा कि कैसा होगा यहां पर खेती पूरा गन्ना का कैसा लाएगा दूर से और ड्रोन भी आने वाला है इस हमारा तो ड्रोन दिखाऊंगा मैं लगभग दो यह तीन चार महिने कंदर आ जाएगा तो किर्पया सपोर्ट हो के सपोर्ट करें चैनल को और हमारे इंस्टाग्राम को जरूर इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करके रखें वहां पर मैं नेचर लेटेड़ फोटो एंड वीडियो जालता रहता हूं तो देख सकते हैं यह एक और मैं पूरा घुमा करके दिखा दे रहा हूं कि कैसा है यह हमारा यह एरिया है तो मैं चावल नथी धान का अगर वह वाला वीडियो नहीं देखें होंगे तो लिंक में डिस्क्रिप्सिन में देदूंगा तो वीडियो जरूर देखेगा तो देख सकते हैं यहां पर एक छोटा सा बच्चा है जो की घास खा रहा है तो उसे खाने देते हैं अधर देखिए इदर पे गाय है बैल है और एक चीज और गाइज यहां पर देख सकते हैं आपको सामने मक्खा का खेति दिख रहा होगा इससे मक्खई बोलते हैं आपको मैं इसका छोटा फार्ट दिखाता हूँ यह कैसा है मैं पीछले वीडियो में दिखाüm दिखाय था कि मक्खई कैसा है जो उसमें इंसेक्ट इंसेक्ट खा चुके थो उसका पूरा पत्ता तो देख सकते हैं यह दोवारा उग रहा है गाईज यह छोटा सा अच्छे वीडियो में लाता रहूँगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन और पर कर दें ताकि नेचर रिलेटेड मौन्टेंड गौन लेटेड हर वीडियो मिल सके आपको कि कैसे क्या होता यहां पर तो बस इस वीडियो में इतना ही हमारे चैनल क तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन और पर कर दें जाए हिन जाए भारत लोगड़न में घर पर रहें सिफ रहें हमारे चैनल पर बने रहें तो मैं कल मिलता हूं आपको एक नया वीडियो लेकर के एक नया टॉपिक लेकर के तो बस गुड़ बाई